Good afternoon students. बेटा लास्ट टॉपिक में मैंने आपको करैक्टरिस्टिक्स ऑफ एंजाइम्स करवाए, तो बेटा उसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक है आपका वो है mechanism of cat enzyme catalysed reactions. ठीक है, जैसे एंजाइम जब किसी रिएक्शन में जाते हैं तो उनके पीछे का क्या मैकेनिज्म है, वो कैसे काम करते हैं, ये अब हम पढ़ेंगे। बेटा ये जो मैकेनिज्म है मैं आपको थ्री स्टेप में करवाऊंगी, one step one, step two and step three. Step one, binding of enzyme to substrate to form enzyme substrate complex. इसमें क्या है, एंजाइम सबस्ट्रेट के साथ कंबाइन करके एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स बनाता है। बेटा जो इसमें सबस्ट्रेट जो वर्ड यूज़ किया है ये किसके लिए यूज़ किया है, रिएक्टेंट के साथ। मीन्स हम कोई भी रिएक्शन लेते हैं उसके साथ उसमें जो रिएक्टेंट है उसके साथ जो एंजाइम जो है वो कंबाइंड होगा पहले, ठीक है, बाइंडिंग ऑफ एंजाइम। उसके बाद जो है कॉम्प्लेक्स जो बनता है हमारे पास एंजाइम सबस्ट्रेट बनता है। एक बेटा ध्यान रखिए, जो एंजाइम्स होते हैं इनके पास जो होती है एक्टिव बाइंडिंग साइड होती है, एक्टिव बाइंडिंग फोर्सेस होती हैं इनके पास। ये सबस्ट्रेट के साथ कंबाइन करती हैं, हमारे पास क्या बनाती हैं, एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स। एक एंजाइम ने सबस्ट्रेट के साथ कंबाइन करके एंजाइम सबस्ट्रेट बनाया। स्टेप टू, अब ये तो था हमारे पास रिएक्टेंट के साइड ही, इसके बाद क्या बनेगा, product, association of enzyme product. Second, enzyme substrate हमें क्या देता है, एंजाइम प्रोडक्ट। एंजाइम जो है बेटा वो एज it is ही रहता है, एंजाइम सबस्ट्रेट। एंजाइम जो है वो एज it is ही रहता है, सबस्ट्रेट, एंजाइम सबस्ट्रेट किसमें चेंज हो गया, एंजाइम प्रोडक्ट में। थर्ड स्टेप में क्या होता है बेटा, dissociation of enzyme substrate complex to form the product. अब इसमें क्या करता है, एंजाइम जो है प्रोडक्ट को अलग हो जाता है, एंजाइम जो है प्रोडक्ट के से अलग हो गया। देखिए बेटा स्टेप वन में क्या करता है, एंजाइम सबस्ट्रेट के साथ कॉम्प्लेक्स बनाता है, जिसको बोलते हैं हम एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स। ये कौन सी साइड पे है? पर रिएक्टेंट की साइड पे ही है। बट फिर उसके बाद होता है second step, association of enzyme product. Enzyme as it is रहा और उसने क्या बना दिया, सबस्ट्रेट के साथ मिलके प्रोडक्ट बना दिया, एंजाइम प्रोडक्ट। और थर्ड स्टेप में क्या होता है, एंजाइम अपने आप को प्रोडक्ट से अलग कर लेता है। बेटा जो ये सारा मैकेनिज्म है आपका एंजाइम catalysed reaction का, ये आप लॉक और की का कॉम्बिनेशन देखा है, ताला और चाबी। आपने देखा है कि जो एक पर्टिकुलर लॉक होता है उसकी एक पर्टिकुलर चाबी होती है, पर्टिकुलर की होती है उसकी, उसी की के साथ वो जो है लॉक को हम ओपन कर सकते हैं। बेटा लॉक के लिए आ, आपने देखा होगा की के ऊपर डिज़ाइन से बने होते हैं, देखिए, और उसी की के साथ हम लॉक को ओपन कर सकते हैं। अगर हम आ, कोई दूसरी की यूज़ करते हैं, वो उस लॉक की नहीं है तो उसमें वो फिट नहीं आती है, तो वो लॉक ओपन नहीं होगा। वैसा ही है ये। देखिए बेटा, अगर आप देखेंगे तो ये क्या है, सपोज हमारे पास ये एंजाइम कैटलिस्ट है, जो ये शेप जैसे बनाई है, ये क्या है, एक्टिव साइड है, ठीक है। जो एंजाइम है वो वर्क करता है as a lock, as a lock work करता है। और ये हमारे पास क्या है, सबस्ट्रेट। सबस्ट्रेट कैसे वर्क करता है, एज ए की। अगर लॉक में की लगा दी जाए, ये देखिए ये शेप ऐसी बनी है, एक्टिव साइड है, ये क्या है, बाइंडिंग, बाइंडिंग एक्टिव साइड है। ये अप, ये सबस्ट्रेट को अपनी साइड क्या कर लेगी, अट्रैक्ट कर लेगी, और ये दोनों कंबाइन होके एंजाइम सबस्ट्रेट बना रहे हैं, एंजाइम सबस्ट्रेट बना रहे हैं। इसके बाद जो है, इधर देखिए बेटा, एंजाइम सबस्ट्रेट बनाने के बाद उन्होंने एंजाइम प्रोडक्ट बनाया, ये ऐसे ही, और जो प्रोडक्ट है वो कुछ ऐसे अलग बनेगा। इसको मैं लिख देती हूँ एंजाइम एंजाइम प्रोडक्ट। अब ये एंजाइम प्रोडक्ट बाद में डिसोसिएट हो गया, किसमें हो गया डिसोसिएट? एंजाइम कैटलिस्ट और प्रोडक्ट में, ठीक है। एंजाइम, ये देखिए लॉक, ये की, दोनों इंसर्ट हुए हमारे, ऐसा हो जाता है ना। फिर हम क्या कर सकते हैं, लॉक और की को दोबारा से अलग-अलग भी कर सकते हैं। सेम है एंजाइम कैटलिस्ट, सबस्ट्रेट, रिएक्टेंट और enzyme substrate complex, enzyme product and then enzyme अलग हो गया और प्रोडक्ट जो है वो अलग हो गया। बेटा this is a mechanism of enzyme catalysed reaction. I hope कि आप लोगों को सबको समझ आ गया होगा। आपने हाँ ये अच्छे से कर लेना है। अगर आपको नहीं पूछ, नहीं कुछ पता चलता है तो आपने बेटा पूछ लेना है, जो भी क्वेश्चंस होंगे वो आपने पूछ लेने हैं। Thank you.